सब्सक्राइब करती हुँ आप सभी का मेरे इस चैनल रूबी बाचली रेसिपी में आपको हर दिन एक अच्छी रेसिपी और आसान रेसिपी जिसको हम बोल देन हमारा जो घरेलू खाना होता है पारों पर खाना होता है बिल्कुल देसी खाना उसकी नहीं नहीं रेसिपी आपको मिलती रहेगी तो चलिए आज एक और ऐसी रेसिपी लेकर आई हूँ जो बहुत ही ज्यादा अच्छी बनेगी बहुत टेस्टी बनती है और बहुत जटपट बन जाती है पता क्या कद्दू अब कद्दू से क्या बनाने वाली हूँ अब कहेंगे कद्दू में क्या बनाया है कद्दू तो सब लोग बनाते हैं खाते हैं अब देखिए किस तरीकी का कद्दू लिया है बिल्कुल पीला वाला कद्दू है जो पका कद्दू आता है न वो और आज इस पके हुए कि हम बहुत ही जाधा टेस्टी रेसिपी बनाने वाले हैं तो पूरी डेटेल रेसिपी देखने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा बहुत ही टेस्टी बनेगी और घर में महमान आने वाले हो न तो इस रेसिपी को जरूर बनाएए इतना टेस्टी डेजर्ट इसके बने के तैयार होगा कि खाने वाला आपी तारीफ करते नहीं ठगेगा तो चाहिए रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं देखे पूरी हरा वाला कद्दू नहीं लेना है पका कद्दू लेना है जो पूरी तरीके से पीला कद्दू आता है पीस का छिलका में पीला होता है बस छिलके को अच्छे से उतारेंगे हम इसमें और छिलके को उतारें के बाद क्या करना है पूरी तरीके से इसको अच्छे स से ग्रेट कर लेंगे और चलते हैं आगे का काम शुरू करने अपनी ग्यास की तरब सबसे पहले क्या करेंगे एक कढ़ाई या पैन कुछ भी ले लेंगे बस मूटे तले का होना चाहिए और उसमें लेंगे हम शुद्ध देसी घी क्योंकि देसी का जो टेस्ट आता है बहुत ही जादा अलग होता है आपको इसमें देसी घी का ही इस्तमाल करना है तो बस देसी ही लिया था उसके बाद मैंने दो इलाइची को इसके दाने निकाल के इसमें डाल दिया है ताकि इलाइची का बहुत ही अच्छा सा इसमें फ्लेवर आ जाए इलाइची का फ्लेवर की वज़े से इसका स्वात कई गुना जादा बढ़ जाता है तो बस जैसे ही इलाइची ह जाएगे, अलकी सी स्मेल आने रगेगे, हम अपना आगे का काम चालू कर देंगे, जब हमने कद्दू कस किया था, कद्दू को मतलब ग्रेट किया था, तो उसको सबसे बारिक वाले से किया था, कई बार ग्रेटर में दो तीन तरीके के होते, एक बहुत मोटा, एक बहुत पत होते हैं या कोई त्यवहार पढ़ जाता है या हमको कभी-कभी प्रिशाद बनाना होता है तो इंस्टेंट तरीके से आप इस रेसिपी को बना सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से आपका ये डेजर्ट बनके तयार होगा और सब्मुक को बहुत जादा पसंद आएगा और यख आप समझें तो एक आधा ग्लास दूट डाला है बहुत जादा नहीं डालना और कदू जो मैंने ग्रेट करके लिया था वो एक कप था मतलब मैं मेजरिंग कप से बताऊं तो एक कप था और मैंने आधा कप उसमें दूट डाला है आप क्या करेंगे दूट डालने के बाद अच्छे से चलाएंगे कई बार ऐसा होता है कि जब जैसा मैंने बताया कि कुछ इमर्जेंसी में हमें बनाना होता है और हमारे पास घर में मावा नहीं है खोया नहीं है बहुत सारी चीजे नहीं है और हम कम इंग्रेडियन में बहुत ही शाही रेसिपी बना की तैयार कर सक तो बस इसमें मैंने टॉन्ड मिल्क का इस्तुमाल किया है क्योंकि मेरे पास भी फूल क्रीम उस वक्त अवेलेवल नहीं था बस दूट डालने के बाद अच्छा सा मिक्स करेंगे और इसको ढख देंगे तीन से चार मिनट लोग फ्लेन पे ढखने के बाद इसको जब चेक करे अंगे तो आधा दूट तो इसमें ओड़ गया होगा और वही दूट घुट घुट के क्या हो जाता है बिल्कुल मावे की कंसिस्टेंसी में आ जाता है तो बस मावा ना हो तो इस तरीके से काम चला सकते हैं एक और सीक्रेटिव देती हूँ एक दो चमच मिल्क पाउडर भ मेरे पास था मैं सारे ओप्शन बता रही हूँ आपको इसलिए मैंने डाला अप उसके साथ साथ मैंने यहाँ पे तीन टेबल स्पून के करीट चीनी डाल दी है चीनी बहुत जादा नहीं डाली है अगर आप पूरा चीनी का बना रहे हैं तो पूरा चीनी डाल दीजे और क इसका टेक्चर आता है बिल्कुल कला कंद होता है ना वैसा वाला अब बस सिम गैस पे हमको इसको लगातार बीच बीच में चलाते हुए इसका पूरी तरीके से इसको ड्राय करना है जैसे यह पूरा ड्राय हो जाएगा हम कुछ चीजे और डालेंगे और आज की रेसिपी बनके तैयार हो जाएगी तो धीरे धीरे है इसको लो फ्लेम पे पकाया है और गाढ़ा होने लगता है देखते ही देखते देखिए कितना अच्छा कलर आया है कोई भी आर्टिफिशल फूट कलर नहीं डालना है कोई बहुत जारा तीम जाम नहीं करने बहुत ही अच्छा इसको मिठाई की तरीके से भी पना सकते हैं, चूकि मैंने चीनी कम डाली थी, इसलिए मैंने सिर्फ एक चम्मच यहां मिठाई मीड डाला है, यानि की कंडेंस्क मिल्क आप कुछ भी समझ लीजे, उसके साथ साथ मैंने यहां पर कोकोनेट डाला, यह डेसी केटिड कोकोनेट अगर आपके पास नारियल का गूला हो, तो आप उसका इस्तमाल यहां पर कर सकते हैं, अच्छी तरीके से इन सारे चीजों को मिक्स करना है, जितना बड़िया आप मिक्स करेंगे, उतना अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा, और देखे, अच्छे से यह गाड़ा हो चुक और बहुत बड़िया गाड़ा भी हो गया है, बस इसी स्टेच में क्या करेंगे, कुछ ड्राइफरूट मैंने घी में रोस्ट करके रखे थे, उनको फटा-फट से इसमें एड कर देंगे, अब ड्राइफरूट आप आपकी पसंद के ले सकते हैं, काजू बदाम, पिस्ता इतने ज़्यादा चाहें, उतने ज़्यादा, मैंने या मगच के बीच, चिरोंजी और काजू बदाम का इस्तवाल किया है, आप आपकी पसंद के, आपकी चोईस के, जो भी ड्राइफरूट इसमें आड करना चाहें, वो कर सकते हैं, और देखिए, पूरी तरीके से बनके रेडी है, ये कद्दू का हल्वा, बहुत ही ज़्यादा अच्छा का लाकंद ये बनता है कद्दू का, इसको काशी हल्वा भी कहा जाता है कई जगे, एक बार जरूर बनाईएगा, घर के समान से बनाए, कोई फुल क्रीम नहीं चाहिए, कोई मेवा नहीं, मावा नहीं चा जाता है, तो चलिए फटा-फट से कर लेते हैं इसकी प्लेटिंग, और अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो वही सब्सक्राइब भी कर लीजेगा, आज का हमारे की कद्दू का हल्वा बनके तयार है, खाने में बिल्कुल कलाकंद जैसा स्मेल कर रहा है, इस तरीके से बनाईए और सारी गेस्ट को प्रस्तन दर ले, चलिए मिलती हूँ नए वीडियो में, तब तक के लिए चैनल पे बने लएगेगा, और रुके रुके, सब्सक्राइब नहीं कियाओ, तो सब्सक्राइब करके ही जाएगा, आप सभी को मेरा प्यार बरा रादे करने प्याद calendar, प्यार वीडियोर को मेरा बरा सारी गेस्तो कमाईएब